हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में अपन चित्रकला सैद्धांतिक पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे। 332 कोड नंबर चित्रकला सैद्धांतिक पेपर है जो 27 मई को आयोजित होने वाला है कक्षा ट्वेल्थ का। उस पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे, कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और किस तरह के क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, कितने कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इस वीडियो में अपन कंप्लीट जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिए और हमारे चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली जो भी वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अगर दोस्तों आप राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड कक्षा टेंथ या ट्वेल्थ में पढ़ते हैं और इस बार 2022 बोर्ड एग्जाम में बैठ रहे हैं तो दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो अपलोड करे जा रहे हैं। तो दोस्तों वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए, लाइव क्लास में भी ज़रूर आ जाइए ताकि आपके जो भी डाउट रहेंगे वो लाइव क्लास में प्रॉब्लम सोल्व कर दी जाएगी। दोस्तों बात करें सैद्धांतिक चित्रकला सैद्धांतिक पेपर की तो 27 मई को आयोजित होने वाला है। अब दोस्तों कक्षा ट्वेल्थ की बात करते हैं तो सैद्धांतिक पेपर यानी चित्रकला सैद्धांतिक पेंटिंग के जो पेपर है उसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने न, कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक एक स्टेप में अपन डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आपको पेंटिंग में किस तरह से क्वेश्चन के आंसर देने रहते हैं ताकि आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स बने और अच्छी परसेंटेज भी बन सके। दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं चित्रकला सैद्धांतिक पेपर की। तो चित्रकला जो सैद्धांतिक पेपर है वो थ्योरी पेपर भी आता है इसमें और प्रायोगिक परीक्षा भी होती है। तो दोस्तों यानी प्रायोगिक प्रैक्टिकल एग्जाम की बात करें तो ज़्यादा मार्क्स का प्रैक्टिकल एग्जाम होता है। थ्योरी जो पेपर होता है यानी सैद्धांतिक जो पेपर होता है वो कम मार्क्स का होता है। तो यहाँ पे 30 मार्क्स का आपके थ्योरी पेपर रहेगा। ठीक है दोस्तों, यानी 30 नंबर का ही पेपर आने वाला है। दोस्तों यहाँ पर टाइम भी आपको बहुत ही कम दिया जाएगा क्योंकि 30 नंबर का जो पेपर है उसमें क्वेश्चन भी कम रहेंगे तो आपको टाइम भी कम दिया जा सकता है। दोस्तों यहाँ पर बात करें, जब भी आपको पेपर मिलेगा तो सबसे पहले आपको निर्देश रीड करने होते हैं, क्योंकि दोस्तों निर्देश रीड करने के बाद ही आपको क्वेश्चन पेपर सोल्व करना है, क्योंकि निर्देश के अनुसार ही आप क्वेश्चन पेपर सोल्व करोगे तो आपके अच्छा रहेगा, क्योंकि निर्देश में आपको किस तरह से क्वेश्चन सोल्व करने रहते हैं ये दिया हुआ रहता है और कितने आंसर देने हैं ये भी दिया हुआ रहता है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करें तो चित्रकला में आपको चित्रकला से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, शैली से संबंधित जो भी अभी लेटेस्ट चित्रकला चल रही है उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें तो जो कि पुरानी अजंता की गुफाएं, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, इनसे संबंधित जो भी चित्रकला है उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो दक्कन शैली की चित्रकला के विभिन्न चित्रों के नाम लिखना है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करें तो एक एक नंबर में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे चित्रकला यानी पेंटिंग के पेपर में वो इसी तरह से पूछे जाएंगे, किसी के नाम से संबंधित या किसी के सन पूछ लेंगे कि इसका चित्रकला का कब सन यानी कब आप इसका विस्तार हुआ, उदय हुआ, ये सब चीज़ें पूछी जाती है। दोस्तों यहाँ पर बात करें सेकंड क्वेश्चन की, तो सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है आपको, पहाड़ी शैली के चित्रकारों को कवि जयदेव ने कैसे प्रभावित किया, यह आपको बताना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करें तो एक एक नंबर के क्वेश्चन में देखिए, कश्मीरी शिल्पकार चित्र पर एक अति संक्षिप्त लेख लिखना है, यानी बहुत ही शॉर्ट में आपको लेख लिखना है। इसके बाद दोस्तों बात करें तो जैसे कि मैंने बताया था कि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो इनसे संबंधित और सिंधु सभ्यता इनसे संबंधित बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं, इसलिए आपको इनमें से अच्छी तरह से पढ़ के जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर अजंता की गुफा से संबंधित, अजंता के चित्र से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो दोस्तों इस तरह से एक एक नंबर वाले क्वेश्चन और दो दो नंबर वाले क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे चित्रकला में। इसके अलावा बात करें तो बड़े मार्क्स के जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो दोस्तों यहाँ पर बड़े मार्क्स के भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिए यहाँ पर आपको वर्णन करना है, सांची के महास्तूप का वर्णन करना है, चंवर धारणी का वर्णन करना है, वर्णन करने के क्वेश्चन आ सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों राजस्थानी लघु चित्र शैली की मुख्य विशेषताएं, विशेषताओं के बारे में भी दो दो नंबर के क्वेश्चन जो आएंगे आपको विशेषताओं के बारे में पूछे जाएंगे, तो विशेषताओं के बारे में भी ध्यान में बहुत ज़्यादा रखना है। दोस्तों यहाँ पर बात करें तो आपके दो दो नंबर वाले क्वेश्चन के साथ साथ तीन तीन नंबर वाले क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, तीन नंबर और चार नंबर। दोस्तों ज़्यादा जो क्वेश्चन रहेंगे वो एक नंबर दो नंबर वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे और बड़े क्वेश्चन हैं वो बहुत ही कम पूछे जाएंगे। इसलिए दोस्तों आप शॉर्ट क्वेश्चन भी ज़्यादा पढ़ के जाइए, शॉर्ट क्वेश्चन से आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। इसके अलावा बड़े जो क्वेश्चन रहेंगे उनको आप केवल उनको समझ के जाना है, उसके बाद समझ के अनुसार ही आपको लिखना रहता है। क्योंकि दोस्तों आप चित्रकला में अगर समझोगे नहीं तो आपको आंसर याद नहीं रहेगा, इसलिए आप चित्रकला में बिल्कुल समझ समझ के याद करिए ताकि आपको पूरा आंसर याद हो सके और अच्छा से अच्छे लिख सको एग्जाम में। ठीक है दोस्तों, इस तरह से ही आप तैयारी करिए। इस तरह का ही क्वेश्चन पेपर आने वाला है, पैटर्न सेम रहने वाला है, क्वेश्चन अलग रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों इसके अलावा आपको कमेंट करके बताना है कि और किस सब्जेक्ट के वीडियो अपलोड करने हैं।